हेलो दोस्तों, आज हम लोग एक नए टॉपिक का शुरुआत करने वाले हैं जिसका नाम है नाव धारा। इसमें लोग अक्सर बनाते समय दो दो चर वाले रैखिक समीकरण ले आते हैं, जिसे सोल्यूशन करने में काफ़ी टाइम लग जाता है और नहीं तो लोग एग्जाम में इसे देख कर ही छोड़ देते हैं। तो इसी का समाधान लेकर हम आए हैं ताकि हम लोग को दो चर वाले रैखिक समीकरण न मिले और आसानी से सोल्यूशन कर लें। ऐसा क्वेश्चन लोग देख के ही छोड़ देते हैं। हम भी पहले यही काम करते थे, लेकिन जब से हम सीखे हैं तो सोचा, मैं सोचा क्यों ना आप लोग को बता दिया जाए ताकि आप लोग से भी एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए अब हम सीधा चलते हैं क्वेश्चन की ओर। विशेष बात हम वीडियो को लास्ट में करेंगे। देखिए यही क्वेश्चन है मेरा, बोल रहा है कि एक नाव को धारा के प्रतिकूल तीन किलोमीटर तथा धारा के अनुकूल साढ़े चार किलोमीटर जाने में कुल पैंतालीस मिनट का समय लगता है, जबकि इसी धारा के प्रतिकूल तीन दशमलव छः किलोमीटर और धारा के अनुकूल दो दशमलव चार किलोमीटर जाने में इसे उनचालीस मिनट का समय लगता है। तो कह रहा है कि धारा के अनुकूल इस नाव का चाल किलोमीटर किलोमीटर प्रति घंटा क्या होगा। ठीक है, तो ऐसा क्वेश्चन अक्सर लोग क्या करते हैं कि दो चर वाले रैखिक समीकरण से बनाते हैं, जिसे बनाने में काफ़ी समय लगता है और एग्जाम में तो पॉसिबिलिटी यही होता है कि ज़्यादातर लोग नहीं बना के आते हैं। हम भी वही काम करते थे, तो हम इसे सीखे हैं कुछ आसान तरीका से बनाने के लिए, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोग को भी बता दिया। तो चलिए अब हम सीधा चलते हैं क्वेश्चन को ऐसे सोल्यूशन करेंगे। क्लियर से बात है, बहुत आसान सा इसको मैं सोल्यूशन बना करने से पहले आपको अरेंज करने आना चाहिए। तो चलिए हम पहले इसे अरेंज करते हैं। देखिएगा सोल्यूशन मात्र दो सेकंड में हो जाएगा। देखिए अरेंज करते हैं। कह रहा है कि एक नाव धारा के प्रतिकूल, प्रतिकूल के मतलब क्या होता है, मतलब चलिए इसे हम अरेंज करते हैं। कह रहा है कि एक नाव धारा के प्रतिकूल, प्रतिकूल का मतलब उल्टा, मतलब धारा जिस दिशा में चल रहा है उससे उल्टा, प्रतिकूल का मतलब यही होता है। तथा धारा के अनुकूल, अनुकूल का मतलब साथ साथ जिस डायरेक्शन में धारा चल रहा है उसी डायरेक्शन में नाव चलेगा। ये सब तो आप जानते होंगे। तो चलिए सीधा हम सोल्यूशन करते हैं। कह रहा है कि धारा के अनुकूल, अनुकूल प्रतिकूल, प्रतिकूल के मतलब आप लिखिएगा अप stream और अनुकूल के मतलब आप लिखिएगा डाउन stream. कह रहा है कि जाने में कुल पैंतालीस मिनट का समय लगता है। समय जिस चीज़ में दिया हुआ रहेगा उसी में आप छोड़ दीजिएगा, मिनट में दिया हुआ रहेगा मिनट में छोड़ दीजिएगा, घंटा में दिया हुआ रहेगा घंटा में छोड़ दीजिएगा। आपको बस ध्यान रखना है कि मिनट में लिखा हुआ था कि घंटा में। चलिए अरेंज कीजिए। कह रहा है देखिए अप stream कितना किलोमीटर, तीन किलोमीटर, और डाउन stream कितना किलोमीटर, साढ़े चार किलोमीटर जाने में कुल कितना मिनट का समय लगता है, पैंतालीस मिनट का समय लगता है। आगे दे पढ़िए। कह रहा है कि जबकि इसी धारा के प्रतिकूल तीन दशमलव छः किलोमीटर, देखिए धारा के प्रतिकूल पहले दे दिया तो प्रतिकूल के मतलब क्या होता है, उल्टा, उल्टा मतलब कितना, थ्री पॉइंट सिक्स किलोमीटर, तथा धारा के अनुकूल कितना, टू पॉइंट फोर किलोमीटर जाने में से कुछ कुल उनचालीस मिनट का समय लगता है। तो कह रहा है कि धारा के अनुकूल इस नाव का चाल किलोमीटर प्रति घंटा में क्या होगा। देखिए आपको मैंने यहाँ पे फोकस करना है कि क्या पूछ रहा है। देखिए अनुकूल पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है? अनुकूल पूछ रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे कि प्रतिकूल को ख़त्म कर देंगे, मतलब बराबर कर देंगे। देखिए ये वाला पूछ रहा है तो हम लोग इसको बराबर कर देंगे। तो देखिए मेन समझना यहीं पे है कि हम आखिर बराबर कैसे करेंगे। आपको ये देखिए ये थ्री है और नीचे थ्री पॉइंट सिक्स है, तो आपको इस तरीक़ा से दोनों ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है कि दोनों इक्वल हो जाना चाहिए। क्या हो जाना चाहिए? जो पूछेगा उसको उल्टा वाला। देखिए हम इसको क्यों इक्वल कर रहे हैं, क्योंकि पूछा है अनुकूल, अनुकूल पूछ रहा है मतलब उल्टा वाला, मतलब कौन? प्रतिकूल। क्या कर देंगे, इसको इक्वल कर देंगे। तब सोचिए तो ये थ्री पॉइंट सिक्स है, कितना है? थ्री पॉइंट सिक्स और ये थ्री है, तो हम ये दोनों में कितना से मल्टीप्लाई कर दें ताकि दोनों इक्वल हो जाए। तो बताइए अगर इसमें हम पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो छत्तीस पचासी से मतलब अठारह हो जाएगा, और इसमें अगर छः से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा? इक्वल हो जाएगा। तो इससे हमको कोई मतलब नहीं रह जाएगा। इधर इक्वल करने का मतलब इधर था कि हम लोग के इधर का काम बन जाए, मतलब इसमें हम सिक्स से गुना कर देंगे और इसमें भी कितना से गुना कर देंगे? सिक्स से। उसी तरह से इसमें कितना से गुना कर देंगे? फाइव से, और इसमें भी कितना से गुना कर देंगे? फाइव से। इसको गुना कीजिए तो कितना हो जाएगा? छः पच्चे तीस और छः चौ चौबीस से तीन सत्ताईस, मतलब टोटल सत्ताईस किलोमीटर आ जाएगा। और इसको गुना कर दे चौबीस पच्चे बीसा से, मतलब कितना आ जाएगा? बारह किलोमीटर। मतलब दोनों का अंतर निकाल जाएगा, कितना किलोमीटर का आ जाएगा? पंद्रह किलोमीटर का आ जाएगा। क्लियर है। उसी तरह से इधर समय का भी अंतर निकाल लीजिए, कहते हैं तो पैंतालीस गुने छः कीजिएगा, कितना हो जाएगा? दो सौ सत्तर। कितना हो जाएगा? दो सौ सत्तर। और उनचालीस गुने पाँच करना है तो उनचालीस गुने पाँच कितना हो जाएगा? एक सौ पंचानवे। दोनों का सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, कितना मिनट? पचहत्तर मिनट। तो देखिए हमको इसका चाल पूछा है किस चीज़ में? किलोमीटर प्रति घंटा में। तो देखिए तो चाल बराबर क्या होता है फार्मूला? दूरी बटे समय। तो बताइए तो दूरी मेरा कितना आ गया? पंद्रह किलोमीटर। और समय कितना है मेरा? पचहत्तर। ये किस चीज़ में है? मिनट में। चूँकि देखिए हम लोग मिनट में लिखे हैं, लेकिन पूछ रहा है किस चीज़ में? किलोमीटर प्रति घंटा में। तो घंटा में बदलने के लिए कितना से गुना? सात से गुना। काटिए, बताइए पंद्रह से काटना है, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह चौ साठ, पाँच से काटना है, पाँच तिहाई पंद्रह, मतलब चार तिहाई बारह किलोमीटर प्रति घंटा। क्लियर है। देखिए कितना आसान सोल्यूशन है। इस, इसको हम लोग बनाने में क्या करते थे कि दो चार वाले रैखिक समीकरण लाते थे तो उसे बनाने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होता था। अक्सर लोग एग्जाम में छोड़ देते हैं, तो कि मैंने सोचा क्यों ना आपके लिए एक छोटा सा सोल्यूशन लाया जाए। क्लियर है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए आपके लिए है एक अगला क्वेश्चन। देखिए उसी तरह का सेम क्वेश्चन है, आप इसे घर में बार बार प्रैक्टिस कीजिएगा तो याद हो जाएगा।
देखिए कह रहा है कि एक नाव धारा के प्रतिकूल, प्रतिकूल के मतलब आप stream पाँच किलोमीटर, तो आप पाँच किलोमीटर लिख दीजिएगा। और धारा के अनुकूल, अनुकूल के मतलब सात सात सेवन दशमलव पाँच किलोमीटर जाने में इसे कुल पैंतालीस मिनट का समय लगता है, मतलब पैंतालीस मिनट का समय लगता है। मिनट में रहेगा मिनट में छोड़ दीजिएगा, घंटा में रहेगा घंटा में छोड़ दीजिएगा, कोई तकलीफ नहीं है। खाली बस शर्त आपको याद होना चाहिए कि समय मिनट में है कि घंटा में। आगे पढ़िए, कह रहा है यह पच्चीस मिनट में, अगर देखिए पहले समय दे दिया तो समय ही पहले लिख देंगे। कह रहा है पच्चीस मिनट में, कह रहा है पाँच किलोमीटर धारा के अनुकूल, अनुकूल के मतलब सात सात मतलब कितना किलोमीटर, पाँच किलोमीटर, और दो पॉइंट फाइव किलोमीटर धारा के प्रतिकूल मतलब टू पॉइंट फाइव किलोमीटर धारा के प्रतिकूल जाने में कुल पच्चीस मिनट का समय लगता है। फोकस कीजिए कि आखिर पूछ क्या रहा है। देखिए अनुकूल पूछ रहा है, कह रहा है अनुकूल छः किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा। देखिए अनुकूल पूछ रहा है, अनुकूल मतलब साथ साथ वाला पूछ रहा है ना, तो हम लोग क्या करेंगे कि प्रतिकूल को रिप्लेस कर देंगे, मतलब हम लोग यही सोचेंगे कि दोनों में कितना से मल्टीप्लाई कर दे ताकि दोनों इक्वल हो जाए, फिर मेरा काम क्लियर हो जाएगा। बताइए टू पॉइंट फाइव ना है, देखिए सिंपल सा नज़र आ रहा है कि हम इसमें अगर दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो लग रहा है कि ये पाँच बन जाएगा। इसमें हम लोग किसी चीज़ से मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत तो एक बोल सकते हैं, तो ऊपर वाला छोड़ देंगे तो और सिंपल था। बताइए अब दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, मल्टीप्लाई कीजिए तो ऊपर देखिए तो ऊपर तो कोई चेंजिंग नहीं होगा, मतलब सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर। नीचे देखिए पाँच दूनी दस किलोमीटर, मतलब दोनों डिस्टेंस का अंतर कितना हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव किलोमीटर। देख लीजिए दोनों का डिस्टेंस का अंतर कितना हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव किलोमीटर। अब देखिए समय का अंतर निकाल लेते हैं। देखिए पैंतालीस मिनट है तो पैंतालीस मिनट ही आ जाएगा, चूँकि इसमें हम लोग को वन से मल्टीप्लाई किए थे। ये देखिए पच्चीस दूनी पचास मिनट, दोनों का समय का अंतर कितने मिनट का अंतर हो जाएगा, पाँच मिनट का अंतर हो जाएगा। तो देखिए हमको चाल चाहिए, चूँकि हमको समय निकालना है तो समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। तो देखिए हम लोग का दूरी दिया हुआ है तो चाल निकालना है, तो चाल बराबर क्या होता है फार्मूला, दूरी बटे समय। तो दूरी मेरा कितना है, टू पॉइंट फाइव किलोमीटर। तो हम लोग समय चाल निकालते हैं, मतलब सात सात मतलब एक्स प्लस वाई। तो देखिए सात सात तो चाल बराबर कुछ होता है दूरी बटे समय, समय मेरा कितना है, पाँच है। क्लियर है। और बताइए मिनट में था ना, लेकिन ये किलोमीटर में था, तो इसको घंटा में बदलने के लिए कितना से मल्टीप्लाई, सात से। देखिए इसको पॉइंट हटा देते तो नीचे दस लिख ही देते, बताओ जीरो से जीरो काट दीजिए, पाँच पच्चे पच्चीस, मतलब छः पच्चे तीस, मतलब एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना आ जाएगा, तीस। कितना आ जाएगा, तीस किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए मेरा क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि छः किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा, तो समय बराबर क्या होता है फार्मूला, दूरी बटे चाल। तो दूरी कितना है मेरा, छः, कितना है छः, और चाल कितना है हम लोग का, तीस। देखिए मिनट में पूछा है तो ये घंटा में आ जाती ना, तो हम लोग इसको मिनट में बदले कितना से मल्टीप्लाई कर देंगे, सात से। का छठ की जाएगा आंसर है बताओ, तीस दूनी सात मतलब छः दूनी बारह मिनट, यही मेरा आंसर है।
क्लियर है? एक बार फिर से देख लीजिए, आपको ज़्यादा इसमें तकलीफ नहीं करना, आपको सिर्फ अरेंज करने आना चाहिए और जो पूछेगा हम लोग को फोकस करना है कि क्या पूछ रहा है, जो पूछेगा उसको उल्टा वाला का हम लोग बराबर कर देंगे और बाकी क्लियर है। फिर दोनों का समय का दोनों का समय का डिफरेंस निकाल लेंगे, इधर डिस्टेंस का डिफरेंस निकाल लेंगे और क्या करेंगे इसके मदद से हम लोग चाल निकाल लेंगे। फिर आके क्वेश्चन में जो कुछ पूछेगा उसका आंसर हम आसानी से दे पाएंगे। तो चलिए अब हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं कि वो किस तरह का होता है। देखिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि एक नाव धारा के विपरीत 25 किलोमीटर तथा धारा के साथ 36 किलोमीटर जाने में कुल नाइन घंटा नौ घंटा। इसका मतलब देखिए अगर समय दे दिया है घंटा में कोई दिक्कत नहीं है, घंटा में दे दे तो और आसान है, अगर ना दे तो थोड़ा सा तकलीफ है। क्लियर है? और दे दे तो बिल्कुल आसान है। देखिए बहुत आसान है। कह रहा है विपरीत, विपरीत के मतलब हम सिंपलिसिटी के लिए एक्स माइनस वाई भी लिख सकते हैं, नहीं तो आप stream भी लिख सकते हैं। तथा कह रहा है धारा के साथ मतलब आप इसको एक्स प्लस वाई भी लिख सकते हैं, नहीं तो डी टी भी लिख सकते हैं। कह रहा है कि 25 किलोमीटर ये था और ये कितना था 36 किलोमीटर, कुल जाने में समय कितना है नाइन घंटा। आपको याद होना चाहिए किस चीज़ में है, घंटा में। मिनट में भी दे तो कोई दिक्कत नहीं, हम लोग पीछे दो सोल्यूशन कर चुके हैं। आगे पढ़िए, कह रहा है कि यदि नाव धारा के विपरीत पच्चीस पंद्रह किलोमीटर, बताओ विपरीत ये है ना, कितना किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर तथा धारा के साथ पैंतालीस किलोमीटर जाने में कुल आठ घंटा का समय लेता है। तो देखिए हमसे पूछ क्या रहा है, आपको फोकस करना है, पूछ क्या रहा है। तो कह रहा है विपरीत नाप का चाल, विपरीत पूछ रहा है ना, मतलब ये पूछ रहा है अब नहीं, तो हम लोग इसको क्या कर देंगे, बराबर कर देंगे। देखिए छत्तीस और ये पैंतालीस है, बताइए छत्तीस और पैंतालीस में क्या किस में गुना कर देंगे जिसके कारण हमको इक्वल हो जाए। देखिए तो हमको लग रहा है कि बताओ पैंतालीस दूनी नब्बे, पैंतालीस दूनी नब्बे मतलब पैंतालीस सौ अस्सी अस्सी और छत्तीस पचे अस्सी अस्सी, लग रहा है ऊपर अगर पाँच से नीचे चार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो मेरा दोनों क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। क्लियर है? तो आपको क्या करना है, इधर भी पाँच से मल्टीप्लाई कर देना, इसमें भी कितना से मल्टीप्लाई पाँच है, नीचे चार से किए थे इसलिए इसमें भी चार से और इसमें भी क्या से चार से। इधर क्या करें कि दोनों का डिफरेंस निकाल लेंगे और इधर भी दोनों का डिफरेंस निकाल ले। बताओ पच्चीस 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 से मतलब एक सौ पच्चीस ना, और बताइए पंद्रह चौ साठ, दोनों का अंतर कितना हो जाएगा सिक्सटी फाइव का, कितना हो जाएगा सिक्सटी फाइव किलोमीटर का। और इधर देखिए समय का अंतर निकाल लीजिए, नौ पचे पैंतालीस और आठ चौ बत्तीस, मतलब पैंतालीस में से बत्तीस गया, मतलब देखिए पैंतालीस में से बत्तीस जाएगा मतलब कितना तेरह, कितना तेरह, ये क्या है घंटा है, क्या है, क्योंकि समय घंटा में दिया था इसलिए आंसर भी किस चीज़ में आएगा, घंटा में आएगा। देखिए हमको कह रहा है विपरीत नाप का चाल, तो नाप का चाल बराबर क्या होता है फार्मूला, दूरी बटे समय। देखिए विपरीत अब ध्यान नहीं देंगे, शुरू में ही ध्यान देंगे कि विपरीत पूछ रहा है कि साथ पूछ रहा है। तो देखिए विपरीत पूछ रहा है इसलिए हम लोग विपरीत पूछ रहा है, इसलिए हम लोग साथ वालों को क्या कर दिए थे, इक्वल कर दिए थे। जो पूछेगा इसको उल्टा को इक्वल कर दीजिएगा, बाकी फिर डिफरेंस निकाल लीजिएगा, इधर चाल का डिफरेंस, इधर डिस्टेंस का डिफरेंस, इधर समय का डिफरेंस। क्लियर है। तो देखिए हम लोग का डिस्टेंस का डिफरेंस आ गया है पैंसठ किलोमीटर और समय का डिफरेंस आ गया है तेरह किलोमीटर। तो देखिए पूछ रहा था चाल, तो चाल बराबर क्या होता है फार्मूला, दूरी बटे समय। तो दूरी मेरा कितना था, पैंसठ था, चाल कितना है तेरह, मतलब तेरह पचे पैंसठ, मतलब आंसर आ जाएगा कितना, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। क्लियर है। आशा और उम्मीद करते हैं आपको यह क्वेश्चन और आंसर दोनों समझ में आया होगा। घर में बशर्ते इसे पाँच बार छः बार प्रैक्टिस कीजिएगा, फिर आसान हो जाएगा। तो चलिए अब सीधे चलते हैं अगला क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहेगा, आपको यही करना है कि इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। ऐसे हम इसका आंसर बता देंगे कि क्या होगा, परंतु सॉल्यूशन इसको आपको कमेंट बॉक्स में खुद घर पे बना के देखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि एक नाव चौवन किलोमीटर में चौवन मिनट में धारा के प्रतिकूल 3.6 किलोमीटर तथा धारा के अनुकूल five point five point four kilometre जा सकती है, जबकि यही अंठावन दशमलव पाँच मिनट में धारा के प्रतिकूल पाँच दशमलव चार किलोमीटर तथा धारा के अनुकूल तीन दशमलव छः किलोमीटर जा सकती है। तो पूछ रहा है धारा के अनुकूल दस किलोमीटर की दूरी तय करने में कुल कितना समय, और ये भी किस चीज़ में, मिनट में पूछा है कि कितना समय मिनट में लगेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा पचास मिनट। कितना हो जाएगा, पचास मिनट। इसका सोल्यूशन आपके लिए छोड़ देते हैं, घर में इसे बनाकर देखिएगा। बनाने से पहले आप क्या कीजिएगा कि जो तीन क्वेश्चन पहले बताएं उसको तीन बार चार बार घर पे रिवीजन कर लीजिएगा, पुनः फिर इसको बना के देखिएगा। Thank you. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, और हम यूट्यूब पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर सकते हैं। जय हिंद।